कंपेयर टू निफ्टी अगर हम लोग यहाँ पे देखें, बैंक निफ्टी वीक है। बैंक निफ्टी में है ना, मैं एक ट्रेंड फॉलोइंग स्ट्रेटेजी फॉलो करता हूँ, सिस्टम है बेसिकली, वो फॉलो करता हूँ और वो मैं आठ आठ महीने से कुछ फॉलो कर रहा था, प्रैक्टिस भी बहुत किया है, बैक टेस्ट भी बहुत किया था। अप्रैल मंथ में तो मुझे अच्छा प्रॉफिट था, पर मई मंथ में मुझे बहुत अच्छा खासा लॉस हुआ है और मेरे ख्याल से सात स्टॉप लॉस कंटिन्यूसली हिट हुए हैं। अब उसका रीज़न मैं ढूँढने की कोशिश कर रहा था तो मैंने ये देखा, मैं बहुत डिप्रेस हो रहा हूँ, बहुत मुझे परेशानी भी हो रही है क्योंकि back to back stop loss hit हो रहे हैं, पर मैं अपने ये स्ट्रैटेजी या सिस्टम को छोड़ूँगा नहीं। एक महीने का जो लॉस है वो एक ही ट्रेड में खत्म होने वाला है। नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत है हमारे एक नए Stocks for the week के वीडियो में। अभी आज के वीडियो में हम लोग market के बारे में डिस्कस करेंगे, सेक्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और लास्ट में डिस्कस करेंगे तीन स्टॉक के बारे में जो मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं। इसमें से एक स्टॉक ने तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों के साथ ट्वेंटी फर्स्ट मई वाले वीडियो में शेयर किया था और वो स्टॉक में अभी आप लोगों को फिर से एक परफेक्ट अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो मैंने सोचा वो भी आप लोगों को बता दूँ। और जो दूसरे दो नए स्टॉक है ना, उसमें से एक ऐसा है जिसने पाँच साल के बाद अपना ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट किया है और दूसरा जो स्टॉक है वो ऑलमोस्ट 25 महीने के बाद का कंसोलिडेशन ब्रेक करने के बाद फिर से एक अप ट्रेंड की शुरुआत करने वाला है। तो ये सब मैं आप लोगों के साथ शुरू करूँगा। पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं market के बारे में। अभी हम लोग ने देखा कि लास्ट वीक में, मतलब लास्ट टू लास्ट वीक में भी market ने ऑल टाइम हाई ब्रेक करने की कोशिश की, पर ब्रेक नहीं कर पाया, वहाँ से रिजेक्ट हो गया था। और ये वीक में भी market ने अपने ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने की कोशिश की और ये वीक में हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि market ने एक अच्छी कोशिश की है। अभी अगर मंडे को market गैप अप ओपन होता है तो निफ्टी में तो ऑल टाइम हाई ब्रेक ही हो जाएगा। तो अभी हम लोग चार्ट देखते हैं और ये देखते हैं कि आने वाले टाइम में क्या हो सकता है। अभी देखो आप लोग यहाँ पे निफ्टी मंथली का चार्ट देख रहे हो और आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि 18,887 ये अपना जो ऑल टाइम हाई का लेवल है और ये वीक में हम लोग ने हाई मारा 18,864.70 और क्लोज हुए हैं समवेयर अराउंड 18,826 के पास। अभी देखो यहाँ पे अगर आप ये मंथली कैंडल देखोगे ना तो एज ऑफ now ये मंथली कैंडल स्ट्रॉन्ग है, पर हम लोग वीकली कैंडल में जाते हैं और आप लोग ये देख सकते हैं कि लास्ट वीक में जो कैंडल था वो रिजेक्शन था और ये वीक का कैंडल बड़ा एक स्ट्रॉन्ग कैंडल बना है, तो ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है। हम लोग ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई के पास ही है। अभी डेली टाइम फ्रेम में भी आप देख सकते हो, मैं अपने ट्विटर पे है ना आप लोगों के साथ डेली एक मिनट की एक स्टोरी शेयर करता हूँ, उसमें भी मैंने आप लोगों को बोला था फ्राइडे को कि market अपनी ये ट्रेंड लाइन अगर ब्रेक करेगा तो ख़राब होगा, पर market ने अभी तक अपनी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं की, अच्छी तरीके से ऊपर ही गया है। अभी देखते हैं मंडे क्या होता है, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगा तो हम लोग डाउन साइड निफ्टी में देख सकते हैं। और अभी हम लोग देखते हैं बैंक निफ्टी का चार्ट। देखो बैंक निफ्टी का चार्ट अगर आप देखोगे ना तो बैंक निफ्टी का जो ऑल टाइम हाई था वो ये लेवल पे था। बैंक निफ्टी ने लास्ट मंथ भी ऑल टाइम हाई ब्रेक किया था, ये मंथ भी ऑल टाइम हाई ब्रेक किया है। बैंक निफ्टी का लास्ट मंथ का जो कैंडल था वो भी डोजी टाइप का कैंडल था, ये मंथ अभी तक खत्म नहीं हुआ है पर अभी भी डोजी टाइप का कैंडल है।
कंपेयर टू निफ्टी अगर हम लोग यहाँ पे देखें बैंक निफ्टी वीक है, तो ये एक पॉइंट हो गया मंथली चार्ट में। अभी हम लोग वीकली चार्ट में देखेंगे। अभी वीकली चार्ट में देखो यहाँ पे अगेन अपने ऑल टाइम हाई के रेजिस्टेंस के पास बैंक निफ्टी कंसोलिडेट कर रहा है। हम लोग डेली टाइम फ्रेम का एक बार चार्ट देखेंगे। और अगर आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करते हो तो आप लोगों को पता होगा, मैंने जब भी फ्राइडे को बैंक निफ्टी गिरी थी ना यहाँ पे, तभी मैंने आप लोगों के साथ एक ट्वीट शेयर किया था और मैंने उसमें बोला था कि बैंक निफ्टी को 43,390 का एक सपोर्ट है, जो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये लेवल पे सपोर्ट था। और मैंने यहाँ पे ये भी बोला था कि ये लेवल से बैंक निफ्टी रिजेक्ट हो सकती है। जनरली आप लोगों को पता ही होगा कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेजिस्टेंस फर्स्ट अटेम्प्ट में ब्रेक नहीं होते हैं। तो अभी हमारे लिए बैंक निफ्टी का ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अभी अगर मैं चार्ट को देखूंगा, आप यहाँ पे देखो तो बैंक निफ्टी एक साइडवेज नैरो कंसोलिडेशन में ट्रेड कर रहा है। अगर ऑल टाइम हाई ब्रेक होता है तो कुछ अपसाइड मूवमेंट देखने मिल सकती है। अगर हमारा ये जो 43,390 का लेवल ब्रेक होगा तो हम लोगों को डाउन साइड लेवल देखने मिल सकता है। जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होते market में एक कंफ्यूजन बना रहेगा, तो वो एक चीज़ अभी चल रही है। और मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ, बैंक निफ्टी में है ना, मैं एक ट्रेंड फॉलोइंग स्ट्रेटेजी फॉलो करता हूँ, सिस्टम है बेसिकली, वो फॉलो करता हूँ। और वो मैं आठ आठ महीने से कुछ फॉलो कर रहा था, प्रैक्टिस भी बहुत किया है, बैक टेस्ट भी बहुत किया था। अब आपको बताएं, अप्रैल मंथ में तो मुझे अच्छा प्रॉफिट था, पर मई मंथ में मुझे बहुत अच्छा खासा लॉस हुआ है और मेरे ख्याल से सात स्टॉप लॉस कंटिन्यूसली हिट हुए हैं। अब उसका रीज़न मैं ढूंढने की कोशिश कर रहा था तो मैंने ये देखा कि मई मंथ में अगर मैं ओवरऑल बैंक निफ्टी की मूव देखूं हाई से लो तक तो फोर परसेंट की थी और बैंक निफ्टी टू परसेंट ही क्लोज हुआ है। तो अगर ऐसा बैंक निफ्टी चलेगा, साइडवेज में चलेगा, तो फिर ट्रेंड फॉलोइंग सिस्टम तो खराब होने ही वाला है। बट देखो, मैं बहुत डिप्रेस हो रहा हूँ, बहुत मुझे परेशानी भी हो रही है क्योंकि back to back stop loss hit हो रहे हैं। पर मैं अपने ये स्ट्रैटेजी या सिस्टम को छोड़ूंगा नहीं, because मुझे पता है कि जब मुझे एक ट्रेंड पता चलेगा या मेरी स्ट्रैटेजी के या मेरे सिस्टम के बेसिस पे मुझे एक ट्रेंड मिलेगा, तब मुझे बहुत बड़ा ट्रेंड मिलने वाला है। तो एक महीने का जो लॉस है वो एक ही ट्रेड में ख़त्म होने वाला है। तो ये जस्ट आप लोगों के साथ शेयर करना था। अभी अगर हम लोग दूसरे, मैं अगर आप लोगों को सेक्टर की बात करूं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लास्ट वीक में ऑलमोस्ट सारे सेक्टर ने ही परफॉर्म किया है। Realty, FMCG, health care, metal, pharma, mid cap वाले सेक्टर ने। अगर सिर्फ हम लोग देखें तो यूएसडी ने थोड़ा बहुत अंडर परफॉर्म किया है, बाकी सब भी अच्छी चीज़ है। और यूएसडी डॉलर अगर गिरेगा वो हमारे लिए अच्छा ही है। तो सेक्टर वाइज तो कोई चीज़ ख़राब नहीं थी। अभी अगर हम लोग एफआईएस की बात करें ना, तो लास्ट वीक में एफआईएस ने बहुत अच्छे अमाउंट से बाइंग की है। सिर्फ मंडे को मेरे ख्याल से उन्होंने सेलिंग किया था, वो भी बहुत छोटे अमाउंट से। अगर मैं डॉलर इंडेक्स की बात करूं तो वो 102 के आसपास ट्रेड कर रहा है, वो भी एक अच्छी बात है। अगर हम लोग इंडिया विक्स की बात करें तो वो 10.84 के आसपास चल रहा है। इंडिया विक्स से हम लोगों को ये पता चलता है कि market में अभी कोई डर नहीं है, तो इंडिया विक्स का तो अभी बहुत टाइम हो गया जो अपने 12 पॉइंट के नीचे ट्रेड कर रहा है। क्रूड ऑयल अगर हम लोग देखें तो वो भी 72 डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ये ओवरऑल market है। और मैं आप लोगों को सच बताऊं Market ऐसे तो दिख रहा है कि market स्ट्रांग है, बट मैं market में अभी कंफ्यूज हूँ, बिकॉज अगर market को ऊपर जाना है तो market कब का ऊपर चले जाता, नीचे जाना है तो कब का चले जाता, बट पता नहीं market किस चीज़ की वेट कर रहा है। ये अभी हम लोगों को आने वाले टाइम में मिलेगा। और मैंने आप लोगों को जो बैंक निफ्टी में जोन बताया ना, वो जोन पे ध्यान देना, वो जोन ब्रेक होगा उसके बाद ही एक अच्छा मूव आ सकता है। तो अभी हम लोग देखते हैं कि आज हमारे स्टॉक्स कौन से हैं। तो देखो, मैंने आप लोगों के साथ है ना ट्वेंटी फर्स्ट मई को एक वीडियो शेयर किया था और उसमें मैंने आप लोगों के साथ मास्टेक शेयर किया था और एपटेक शेयर किया था। और मास्टेक जब भी स्टॉक शेयर किया था तभी 1888 का प्राइस था, उसके बाद वो 2100 तक भी गया था और अभी अपने प्राइस से हंड्रेड रुपीज़ ऊपर बंद हुआ है। और जब भी मैंने आप लोगों के साथ एपटेक शेयर किया था ना, तो मुझे अभी फिर से एपटेक में इंटरेस्ट आया, तो मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर करना सोचा। अभी देखो, वो टाइम पे मैंने आप लोगों को क्या बोला था कि 2007 का ब्रेकआउट यहाँ पे अटेम्प्ट हुआ था 2021 में और फाइनली यहाँ पे हमारा ब्रेकआउट कंफर्म हुआ। तो मेरा व्यू क्या था कि इतने सालों बाद ये जो ब्रेकआउट हुआ है, ये ब्रेकआउट बहुत स्ट्रांग होता है। और आप लोग ने देखा 450 वाला स्टॉक ऑलमोस्ट सेम कैंडल में 591 तक चला गया था। तो अभी ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप में से किसी ने ये ट्रेड को मिस किया होगा तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी है जहाँ पे आप ये ट्रेड में फिर से अपनी एंट्री ले सकते हो। अभी मैं इसको वीकली टाइम फ्रेम पे शेयर करता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज। देखो, जब ये स्टॉक ने ब्रेकआउट किया और अपसाइड मूव किया ना, तभी आप नोटिस करो इसका वॉल्यूम देखो कितना स्ट्रांग था। और जब ये स्टॉक मतलब ये गया तो सिर्फ दो कैंडल में ऊपर था वीकली में और गिरा तीन कैंडल में, और वहां पे इसके वॉल्यूम भी बहुत लो है कंपेयर टू ब्रेकआउट वाले कैंडल को। और अगर आप लोगों को देखना है डिटेल में, आप डेली टाइम फ्रेम में देखो, डेली टाइम फ्रेम में देखो ब्रेक जो अपर साइड जाने वाले कैंडल थे उसके वॉल्यूम देखो। और जब ये स्टॉक नीचे आया, पहली बात तो बहुत छोटे-छोटे कैंडल से नीचे आया, और अभी ये जब फिर से स्ट्रेंथ दिखा रहा है तब फिर से वॉल्यूम बढ़ रहा है। तो एपटेक एक ऐसा स्टॉक है जिसके ऊपर आप लोगों को ध्यान देना चाहिए। 450 के आसपास इसका ब्रेकआउट हुआ था, अभी 500 के आसपास चल रहा है। एपटेक में अगर आप रेंज कैलकुलेशन निकालोगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक की रेंज कैलकुलेशन निकालोगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि 800 के साइड का हमारा कुछ टारगेट आ रहा है। और एपटेक में आपको 430, 450 के आसपास ब्रेकआउट हुआ है, तो आप एपटेक में 400 या 390 का भी स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो ये स्टॉक अगर आपने मिस कर दिया है तो वापस से इस पे ज़रूर ध्यान देना, अपना एनालिसिस लगाना, मेरे बोलने पे कुछ भी मत करना, मेरा एनालिसिस रॉन्ग भी हो सकता है। आज का जो हमारा दूसरा स्टॉक है ना, उसका नाम है पॉलीमेडिक्योर। अभी देखो ये स्टॉक मैंने क्यों सिलेक्ट किया, इसका भी रीजन मैं आप लोगों को बताता हूँ। फिलहाल आप लोग ये स्टॉक का मंथली टाइम फ्रेम चार्ट देख रहे हो और आप यहाँ पे देख रहे हो कि इसका जो एक ब्रेकआउट है वो 316 पे हुआ था। उसके बाद ये स्टॉक नॉन स्टॉप चला है और उसके हाई तक ये स्टॉक ने ऑलमोस्ट टू टू सिक्सटी परसेंट का रिटर्न दिया था। पर अभी देखने वाली बात क्या है ना, यहाँ पे मैंने आप लोगों को हमेशा बोला है कि स्टॉक चलने के बाद ऑब्वियसली कंसोलिडेशन करता है, जिसको हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन भी बोल सकते हैं अगर वो ऊपर की साइड हो रहा है तो।
पर अगर ये स्टॉक का डिस्ट्रीब्यूशन लेवल है तो उसके बाद वहाँ पे फिर से फॉल आना चाहिए। और फॉल कब आएगा? जब स्टॉक अपने डिस्ट्रीब्यूशन लेवल का लोअर लेवल ब्रेक करेगा तभी। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये स्टॉक का ये पूरा एक बड़ा रेंज था, और अगर ये आप रेंज को कैलकुलेट करेंगे ना, ये मंथली टाइम फ्रेम का कैंडल है, और अगर आप सारे कैंडल को कैलकुलेट करोगे हाई मारने के बाद तो ऑलमोस्ट 25 से लेकर 26 मंथ के बाद, मतलब दो साल से भी ज़्यादा टाइम का ये स्टॉक ने कंसोलिडेशन किया। और अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये वीक में ये स्टॉक ने बहुत ही एक बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडल से ब्रेकआउट दिया है। एक बार मैं आप लोगों को है ना इसमें वीकली टाइम फ्रेम में लेके जाता हूँ। आप यहाँ पे देखो इसका कैंडल भी कितना स्ट्रॉन्ग था और ये कैंडल में अगेन वॉल्यूम भी कितना स्ट्रॉन्ग हुआ है। तो ये दोनों एक पॉजिटिव चीज़ है, आप लोगों को ये स्टॉक पे ध्यान देना चाहिए। इसका 1033 से लेके 1070 के आसपास इसका ब्रेकआउट हुआ है। अभी ये स्टॉक 1146 के आसपास चल रहा है। इसमें आप लोगों को अगर ये स्टॉक अगर फिर से 940 लेवल ब्रेक कर देगा तो वीक हो जाएगा। और अगर आप लोगों को इसमें अपसाइड कैलकुलेट करना है तो अगेन आप इसमें रेंज कैलकुलेशन निकालिए और ब्रेकआउट के बाद ऐड कर दीजिए, तो आप लोगों को समझ में आएगा कि ये स्टॉक का अपसाइड 1500 लेवल तक आ सकता है। तो ये स्टॉक में भी आप ज़रूर ध्यान दीजिए। जनरली मेरा तो तीन चॉइस होता है, टाइम, प्राइस और वॉल्यूम। अब इसमें एक टाइम का फैक्टर नहीं है, बट मैंने ये स्टॉक को सिर्फ कंसोलिडेशन और उसके बाद जो ब्रेकआउट हो रहा है उसके लिए सिलेक्ट किया है। अभी आज का जो हमारा वीडियो का लास्ट स्टॉक है ना, उसका नाम है अशोक लेलैंड। और ये स्टॉक मैंने आप लोगों के साथ मेरे ख्याल से फ्राइडे को ही ट्विटर पे शेयर किया था। और ये स्टॉक को सिलेक्ट करने का लॉजिक बहुत सिंपल है। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो 2018 का इसका हाई था 166। अगर मैं यहाँ पे एक नॉर्मल रेजिस्टेंस लाइन बनाऊं तो ये स्टॉक में अभी तक ब्रेकआउट हुआ नहीं है। 167.50 के ऊपर इसका ब्रेकआउट होगा। बट अगर हम लोग ट्रेंड लाइन बनाते हैं तो ट्रेंड लाइन का एडवांटेज क्या है कि ट्रेंड लाइन आपको अर्ली सिग्नल देता है। और आप यहाँ पे सिंपली देख सकते हो कि on the basis of trend line ये स्टॉक में अभी बहुत ही स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट हुआ है। ये मंथली चार्ट है, एक बार मैं आप लोगों को वीकली दिखाता हूँ। 156 इसका ब्रेकआउट लेवल था, अभी ये 164 चल रहा है। इसको एक नियरेस्ट रेजिस्टेंस जो है वो 169.50 का है। अगर ये लेवल market में ये स्टॉक ब्रेक कर देगा तो ये स्टॉक में भी एक बहुत अच्छी अपसाइड मोमेंटम आप लोगों को देखने मिलेगी। इसका टारगेट कैसे कैलकुलेशन करना है वो मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ, ये आप लोगों का होमवर्क है। अभी आप लोग ने मेरे बहुत वीडियो देखे हैं, आप इतनी चीज़ तो इजीली कर सकते हो। तो ये थे हमारे सारे स्टॉक जो मुझे अच्छे लग रहे हैं आने वाले टाइम के लिए, और आप लोग ये स्टॉक में ज़रूर ध्यान दीजिए, अपना खुद का एनालिसिस करिए, उसी के बाद ये स्टॉक में बाइंग या सेलिंग करना। मैं आप लोगों के साथ सिर्फ मेरा नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, कोई भी आप लोगों को बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। अभी और एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, हम लोग ने देखा कि सेक्टर वाइज में अगर यहाँ पे आप लोग देखो तो लास्ट वीक में स्टील सेक्टर ने भी अच्छा परफॉर्म किया है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि स्टील सेक्टर में एक स्टॉक है जेएसडब्ल्यू स्टील जो बहुत स्ट्रांग लग रहा है, वहां पे भी आप ब्रेकआउट देख सकते हो। इसके अलावा बजाज इलेक्ट्रिकल जो एक स्टॉक है उसमें भी एक स्ट्रांग ब्रेकआउट आने वाला है, तो आप उसका भी एनालिसिस कर सकते हो। और एक स्टॉक है मेरे वॉच में जो ऑलमोस्ट एक बैड न्यूज़ के बाद गिरा था और वापस से वो स्टॉक वो प्राइस के ऊपर है। तो अगर वो प्रॉपर ब्रेकआउट देगा तो शायद आने वाले टाइम में मैं आप लोगों के साथ वो भी स्टॉक ज़रूर शेयर करूंगा। अभी ये था मेरा आज का ये वीडियो। अगर आप लोगों को इसी तरीके से स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है, कहाँ पे टारगेट कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है, कैसे स्टॉक में हम लोगों को एंट्री एग्जिट करनी है, ये सारी चीज़ें सीखनी है ना, तो आप लोग मेरा स्टॉक बॉक्स का जो मेथड है, जो हमारा वन ईयर का प्रोग्राम है, वो ज्वाइन कर सकते हो। ये प्रोग्राम में मैं आप लोगों को पूरी मेथड सिखाता हूँ, पूरा प्रोसेस सिखाता हूँ और साथ ही साथ आप लोगों को एक साल का मैं सपोर्ट भी देता हूँ। तो अगर आप लोगों को ये प्रोग्राम ज्वाइन करना है तो उसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके जरूर देखिए। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप ज्वाइन करिए, वरना मत करिए। तो ये था मेरा आज का ये वीडियो। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं मिलूंगा आप लोगों के साथ ऐसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।